Hello guys, welcome to our channel Stock Market Analysis. तो गाइस आज हम लोग बात करने वाले हैं Aarti Industries Share के बारे में। काफ़ी कुछ चल रहा है इस शेयर में। कल इसके रिजल्ट्स भी आए थे, आज काफ़ी ऊपर नीचे देखने को मिला है। तो जानेंगे क्यों ये नीचे गया है, क्या हो सकता है इस शेयर में, रिजल्ट कैसे रहे थे। साथ ही साथ गाइस कंपनी ने बोनस डिक्लेयर करा है, डिविडेंड डिक्लेयर करा है, काफ़ी सारा एक्शन हुआ है कल गाइस शेयर के अंदर। सब बात करेंगे एक एक करके। तो सबसे पहले गाइस मैं आपको डिटेल देता हूँ आज के शेयर के बारे में। शेयर बंद हुआ है गाइस सोलह सौ पैंसठ पॉइंट अस्सी रुपये पे, बयासी रुपये गिर के, बयासी रुपये गिर के बंद हुआ है गाइस। आज पाँच परसेंट के करीब की डाउन साइड देखने को मिली है शेयर में। साथ ही गाइस मैं आपको बता दूं शेयर सत्रह सौ सत्तर पे ओपन हुआ था, लो लगाया गाइस सत्रह सौ चालीस का, और गाइस जब से ओपन हुआ है तब से नीचे ही आया आज गाइस शेयर डेलो डेलो डेलो, और सत्रह सौ सत्तर का ही हाई है, मतलब जहाँ खुला था वही हाई है। उसके बाद शेयर ने दोबारा कभी मुड़ के देखा नहीं आज के दिन और नीचे ही जाता गया है। वॉल्यूम्स की बात कर लेते हैं गाइस, पाँच लाख का एवरेज वॉल्यूम है गाइस। आज के दिन तीस लाख शेयर्स ट्रेड हुए हैं। तो गाइस देख सकते हैं छः पाँच छः गुना ज़्यादा ट्रेडिंग हुई है आज शेयर के अंदर। मार्केट कैपिटल की बात करें तो दो सौ नब्बे बिलियन का है गाइस। पीई की बात करें तो अट्ठावन पे ट्रेड कर रहा है। तो ये सारी थी तो एक नॉर्मल जानकारी थी। उससे पहले मैं आपको बता दूंगा इस फिफ्टी टू वीक हाई शेयर का अठारह सौ पंद्रह रुपये है, जो कि अभी पाँच सात दिन पहले ही लगा है। और फिफ्टी टू वीक लो गाइस आठ सौ पचास रुपये का है, मतलब डबल से भी ज़्यादा गाइस। शेयर ने पिछले एक साल में सौ परसेंट से ज़्यादा के रिटर्न दिए हैं अपने इन्वेस्टर्स को। तो गाइस ऐसे में जिसके पास पोजीशन है उसे क्या करना चाहिए, जिसने नई पोजीशन लिया उसे क्या करना चाहिए, डिविडेंड कब आएगा और बोनस कब डिक्लेयर होगा, सारी बात कर लेते हैं आज गाइस। उससे पहले मैं आपको एक बात और बता दूं, कंपनी ने रिजल्ट के साथ साथ एक अनाउंसमेंट और करी है, कंपनी पंद्रह सौ करोड़ रुपए और जुटाएगी वारंट्स के थ्रू या फिर एनसीडी के थ्रू। ये देखने वाली बात है, एनसीडी मतलब नॉन कन्वर्टेबल डिवेंचर्स या फिर वारंट के थ्रू पैसे जुटाने की सोच रही है कंपनी, जिससे कि वो अपने ग्रोथ को या फिर कंपनी के काम काज के लिए यूज़ करते हैं पैसे। ये तो एक हो गई गाइस बात। रिजल्ट्स की बात कर लें तो गाइस नेट प्रॉफिट one point three six billion का था पिछले साल आया था, पिछले साल के मुकाबले पिछले साल था वन पॉइंट वन जीरो बिलियन का तो कंपनी का। और गाइस एस्टिमेट जो था वो वन पॉइंट एट बिलियन का था, एस्टिमेट से नीचे ही रिजल्ट्स आए हैं, एस्टिमेट से अच्छे नहीं आए हैं। क्वार्टर ऑन क्वार्टर one point six five billion का था प्रॉफिट। एबिटा की बात कर, रेवेन्यू की बात करें तो ट्वेल्व पॉइंट वन बिलियन रुपीस था टेन पॉइंट एट के मुकाबले, तो रेवेन्यू भी अच्छा है, बट एस्टिमेट्स के अकॉर्डिंग शेयर उतना अच्छा नहीं परफॉर्म करा है। बाकी पिछली साल के मुकाबले अच्छा ही परफॉर्म करा है, बट जितनी उम्मीद थी उससे उस पर खरा नहीं उतरा है, शॉर्ट में बोला जाए तो। कंपनी ने साथ ही साथ गाइस तीन रुपए का डिविडेंड अनाउंस करा है साठ परसेंट के अकॉर्डिंग, पांच रुपए की फेस वैल्यू है शेयर की, तीन रुपए का डिविडेंड अनाउंस करा है। गाइस कंपनी ने बोनस डिक्लेयर करा है वन इस टू वन के रेशो में। वन इस टू वन का रेशो होता है गाइस, मतलब जैसे कि आपके पास अगर एक शेयर है तो उस शेयर के आपके दो शेयर हो जाएंगे।
जैसे कि आपके पास टोटल दस शेयर है तो आपके पास दस शेयर कंपनी देगी तो बीस शेयर हो जाएंगे। बट इसी के साथ साथ गाइज ऐसा नहीं है कि आपको शेयर्स मिल गए लेकिन रेट वही रहेगा, कंपनी का शेयर भी उसी रेशो में स्प्लिट हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल जैसे कंपनी अभी आरती इंडस्ट्रीज सोलह सौ रुपये पे चल रही है, राउंड फिगर में ले लेते हैं गाइज, सोलह सौ रुपये पे मान लीजिए आपके पास दो शेयर हैं तो आपके वन इस टू वन के हिसाब से दो के हो जाएंगे चार शेयर, लेकिन सोलह सौ का हाफ आठ सौ रुपये, तो आठ सौ रुपये पे शेयर आ जाएगा और आपके पास चार शेयर हो जाएंगे। ऐसे में इन्वेस्टर बोलता है हमें क्या फायदा हुआ, तो फायदा गाइस ये होता है कि कंपनी दोबारा से ज़्यादा ग्रोथ करने, मतलब शेयर को डबल होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, यहीं से सोलह सौ से बत्तीस होने में थोड़ा ज़्यादा टाइम लगता और ट्रेडिंग ज़्यादा होगी जब, जब वॉल्यूम्स वगैरह ज़्यादा जुड़ सकते हैं, जो कि बत्तीस सौ रुपये का सोलह सौ रुपये का शेयर लेने के लिए हर बंदा एक बार को सोचेगा, लेकिन आठ सौ रुपये में जल्दी मतलब इन्वेस्टर इन्वेस्ट करते हैं गाइस शेयर का जब रेट छोटा होता है। फॉर एग्जांपल एमआरएफ का शेयर गाइस नब्बे हज़ार का है, उसमें कोई ट्रेड नहीं करता होगा ज़्यादा, बहुत कम वॉल्यूम जुड़ते हैं, आप देखना ज़्यादा दो हज़ार पाँच सौ ऐसे शेयर, लेकिन वहीं दो हज़ार का शेयर होता वो भी स्प्लिट हुआ होता तो गाइस उसमें भी ट्रेडिंग अच्छी खासी होती, तो ये फर्क आ जाता है, एक स्प्लिट हो जाएगा शेयर, उससे यही है डबल हो जाएगा आपका। जैसे कि आपने देखा पिछले एक साल में गाइस शेयर साढ़े आठ सौ से अठारह सौ आ गया, वैसे ही इस बार फिर से आएगा नीचे साढ़े आठ सौ नौ सौ पे और अगले साल तक आपको फिर पंद्रह सौ सोलह सौ मिल जाएगा। और गाइस सबसे बड़ी बात आपके शेयर ज़्यादा हो जाते हैं तो डिविडेंड का पैसा डबल आएगा आपके पास, ये सारे बेनिफिट्स होते हैं। इसीलिए गाइस कहते हैं लंबे समय के लिए पैसा इन्वेस्ट करो तो बोनस डिविडेंड ये सब हो के गाइस शेयर्स बढ़ते जाते हैं और इन्वेस्टर्स को काफ़ी मुनाफा होता है। इसी के साथ गाइस मैं आपको बता दूं, जैसे ही आपके शेयर डबल होंगे तो गाइस जो बोनस है आपका, सॉरी डिविडेंड है, जो डिविडेंड है वो तीन रुपए की जगह डेढ़ रुपए हो जाएगा, जो कि जैसे कि शेयर डबल हो गए तो डिविडेंड भी आधा हो जाएगा। तो ये एक नॉर्मल जानकारी थी आप सभी के लिए। शेयर पंद्रह सौ पैंसठ पे चल रहा है, ऐसे में गाइस करना क्या चाहिए मैं, और बोनस की डिविड बोनस की डेट अभी आई नहीं है गाइस, जैसे ही आ जाएगी आपको हम इन्फॉर्म कर देंगे, बट बोनस आने वाला है, अप्रूवल आ चुका है वन इस टू वन के रेशो में, ये तो श्योर है। गाइस शेयर की बात कर लें तो शेयर अभी अठारह सौ अस्सी का हाई लगा, सॉरी अठारह सौ बीस रुपये का हाई लगाया गाइस शेयर ने, और अभी सोलह सौ सत्तर अस्सी पे ट्रेड कर रहा है। गाइस मेरे हिसाब से साढ़े सोलह सौ, सोलह सौ दस भी, सोलह सौ चालीस तीस के करीब सपोर्ट ले सकता है शेयर और दोबारा ऊपर जा सकता है। और डिविडेंड के बाद गाइस जब बोनस आएगा आधा शेयर हो जाएगा, उसके बाद गाइस देखा जाता है कि शेयर में तेज ऊपर या फिर तेज नीचे होता है, तो वो उसी टाइम देखने वाली बात है। अभी के लिए गाइस जिसके पास शेयर है वो बने रहें, जो कि बोनस के नाम से बहुत सारे बायर्स आएंगे जिनको मतलब होती है ना उत्सुकता कि बोनस कैसा होता है देखना है, वो लोग बाय करेंगे फिर बोनस के लिए वेट कर, वेट करेंगे, तो काफ़ी बायर्स आएंगे इस टाइम, जिससे आपका शेयर ऊपर जा सकता है। नई पोजीशन जिसे लेनी है गाइस वो थोड़ा वेट, वेट करें और लेवल्स को देख के नई पोजीशन बनाएं, थोड़ा और नीचे आने का वेट करें। अभी अठारह सौ से एक सौ अस्सी रुपये मतलब कि सोलह सौ बीस, सोलह सौ दस परसेंट भी गाइस अभी करेक्ट नहीं हुआ है शेयर, तो मेरे हिसाब से थोड़ा सा वेट करें, थोड़ा करेक्ट होने का वेट करें, जो कि शेयर जब भी कोई हाई लगाता है तो पंद्रह से बीस परसेंट तक की करेक्शन दिखाता है शेयर। अभी शेयर ने गाइस बहुत कम करेक्शन दिखाई है, तो आप लोग अभी वेट करें, नई पोजीशन ना लें, लेकिन जिसके पास पोजीशन है वो बने रहें।
ये है मेरी आरती इंडस्ट्रीज पर राय। होप आप सभी को वीडियो पसंद आई होगी गाइस। अगर वीडियो पसंद आई हो तो यार वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, मोटिवेशन मिलती है। Thank you so much for watching this video. Have a good trade.